नमस्कार दोस्तों, सभी को राम राम, सभी को नमस्कार। Oxford career centre YouTube channel पे आपका स्वागत है दोस्तों। मैं आपके बीच राकेश चौधरी फिर जीके की क्लास आपके लिए लेके आए एक और, जिसमें हम ssc gd के लिए और यूपी पुलिस के लिए और आपके रेलवे और साथ साथ में आर्मी के पेपर के एग्जाम के लिए जो जीके के क्वेश्चन बनते हैं, जीके का जो सेशन बनता है उसको अच्छा मजबूत बनाने वाले हैं। तो सारे विद्यार्थी एक बार सेशन को शेयर करें। लास्ट क्लास में हमने ये क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया था। प्रश्न में क्या दिया गया है, भारत का बोस्टन ऐसे कौन से जगह को कहा जाता है। जो पहली बार हमारे चैनल पे बने हैं दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। देखो बोस्टन का मतलब है आपके मैनचेस्टर। कौन सा भैया? मैनचेस्टर। तो भारत का मैनचेस्टर और बोस्टन की अगर बात की जाए तो दोनों एक ही बात है। तो दोनों किसको बोला जाता है आपके? अहमदाबाद को। तो इस प्रश्न का राइट उत्तर क्या हो जाएगा आपके? अहमदाबाद। और अहमदाबाद कहाँ पड़ता है? गुजरात में। कई बार प्रश्न आता है क्या गुजरात की राजधानी अहमदाबाद है, तो आप बोलोगे नहीं। अहमदाबाद एक शहर है जो साबरमती नदी के किनारे है और साबरमती नदी के किनारे ही गांधीनगर पड़ता है। और गुजरात की राजधानी का नाम क्या है? गांधीनगर। कई बार प्रश्न आता है कि समुद्र के साथ सबसे लंबी सीमा बनाने वाले राज्य का नाम बताइए, तो भी आप क्या बोलोगे? गुजरात। भारत में सूती वस्त्र की राजधानी पूछे, वस्त्रों की राजधानी पूछे, तब आपको क्या बताना है? मुंबई बताना है, ठीक ना। बड़ोदरा कहां पड़ता है आपके? गुजरात में, ठीक ना। आगे देखिए अगले प्रश्न में क्या दिखा है, बुक्सा नेशनल पार्क, यानी कि इसको कई बार बुक्सा ना बोलकर इसको बक्सा नेशनल पार्क भी बोला जाता है। ये Sundarban reserve, Sundarban tiger reserve क्षेत्र के लिए भी जाना जाता है आपके। तो यहाँ पे राइट उत्तर क्या बन जाएगा आपके? पश्चिम बंगाल। तो यानी कि बुक्सा नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो राइट उत्तर यहाँ पे क्या बनेगा आपके? पश्चिम बंगाल। क्या बनेगा भैया? पश्चिम बंगाल। अगर मैं आपसे पूछ लूं कि गिर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में, गिर नेशनल पार्क, तो आप क्या बोलोगे? गुजरात में, ठीक ना, गिर। लेकिन आज है सरिस्का, सरिस्का, सरिस्का नेशनल पार्क किस राज्य में, तो क्या बोलोगे? राजस्थान में। लेकिन भारत में सर्वाधिक नेशनल पार्क किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में। और पूरे भारत में सबसे ज्यादा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में, लेकिन नेशनल पार्क है कितने देश के अंदर? वह कौन सा राज्य है जहां पे नेशनल पार्क नहीं है? तो आपको बोलना है पंजाब। क्या बताओगे? पंजाब। कई बार प्रश्न आता है रणथंभौर नेशनल पार्क या रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है, तो राजस्थान बताना है। कान्हा नेशनल पार्क पूछ लेगा तो कहां पड़ता है? मध्य प्रदेश में। एक सिंग वाले गैंडे के लिए पूछा जाता है काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में? असम में। कहां है? भारत का पहला नेशनल पार्क कब बना था? 1936 में, और उसका नाम आता है जिम कॉर्बेट नेशनल, जिसे सबसे पहले हैली नेशनल पार्क बोलते थे। आज उसका नया नाम है रामगंगा नेशनल पार्क, जो उत्तराखंड के नैनीताल जिले के अंदर पड़ता है दोस्तों।
अगले प्रश्न में देखिए, अगले प्रश्न में क्या देगा, नेक्स्ट क्वेश्चन। यक्षगान निम्नलिखित में से किस प्रदेश का एक लोक नाट्य है या एक लोक नृत्य है? यक्षगान। कई बार प्रश्न आता है ना कि गरबा कहाँ का लोक नृत्य, गरबा, तो क्या बोलोगे? गुजरात का। वहीं डांडिया की अगर बात करें तो भी क्या बोलोगे? गुजरात का। घूमर की अगर बात करें तो क्या बोलोगे? राजस्थान का। युद्ध और मुखौटा नृत्य की अगर बात करें तो क्या बोलोगे? अरुणाचल प्रदेश में। युद्ध और मुखौटा कहाँ का नृत्य है? अरुणाचल प्रदेश का। कानबेलिया की अगर बात बोले तो क्या बोलोगे? राजस्थान में। कठपुतली की अगर बात बोले तो भी क्या बोलोगे? और गणगौर त्योहार भी बोले तो भी क्या बोलोगे? राजस्थान में। सुइया नामक त्योहार पूछे तो भी कहां बोलोगे? राजस्थान। सवांग नृत्य पूछे, सवांग, सवांग कहाँ का है? राजस्थान का। लेकिन सांग नृत्य पूछे तो बताना आपको हरियाणा। कहाँ का? भंगड़ा नृत्य बोले तो आपको क्या बताना है? पंजाब का। और एक नृत्य पूछेगा आपसे राउफ नृत्य, राउफ, राउफ याद रखना, राउफ, तो ये कहाँ का है? जम्मू एंड कश्मीर का। एक नृत्य पूछेगा मटकी नृत्य कहाँ का है? मटकी, तो मटकी नृत्य याद रखना मध्य प्रदेश का। कहाँ का? एक नृत्य पूछेगा नौटंकी रासलीला, नौटंकी और रासलीला उत्तर प्रदेश का। लेकिन प्रश्न में क्या पूछा दोस्तों आपसे? यक्षगान ये कहाँ का पड़ता है? कर्नाटक का। कहाँ का पड़ता है? यक्षगान कहाँ का है? कर्नाटक का। एक बात और बताइए, कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु। क्या है भैया? बेंगलुरु। इसे बगीचों का शहर बोलते हैं, मसालों का शहर कहा जाता है। तो आपको बताना है बगीचों का शहर किसको बोलते हैं? बेंगलुरु को, जबकि मसालों का शहर कहा जाता है आपके केरल को। भारत में सर्वाधिक कॉफी उत्पादन करने वाला पहला राज्य कौन सा है दोस्तों? तो आपको बताना है कर्नाटक। कौन सा है? कर्नाटक। भारत में सर्वाधिक रेशम कीट पालन कहां पड़ता है? कर्नाटक में। अगर प्रश्न आ जाए कि सर जो कर्नाटक राज्य है ये किस घाट से लगा है, पश्चिमी घाट से या पूर्वी घाट से, तो बताना है पश्चिमी घाट। इसके ऊपर तो पड़ता है आपके गोवा और महाराष्ट्र, जबकि इसके नीचे पड़ता है आपके केरल और तमिलनाडु। क्या पड़ता है भैया? केरल और तमिलनाडु। लेकिन अगर आपसे प्रश्न पूछ ले पूरे भारत में सर्वाधिक जो नहरों द्वारा सिंचाई होती है वो किस राज्य में होती है? पूरे भारत में गेहूं उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। पूरे भारत में आपसे पूछ लेगा आलू उत्पादन करने वाला राज्य भी कौन सा है? उत्तर प्रदेश। पूरे भारत में दूध उत्पादन करने वाला राज्य भी कौन सा है? जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य भी कौन सा है? उत्तर प्रदेश की राजधानी का नाम है लखनऊ। क्या नाम है? जो गोमती नदी के किनारे। किसके किनारे? गोमती नदी के। वहीं पे बात करूं बिहार है, बिहार का याद रखना सबसे कम पढ़े लिखे लोग यानी कि साक्षरता दर किस राज्य की कम है? और आपसे पूछ लेगा जनघनत्व यानी कि प्रत्येक वर्ग किलोमीटर में पब्लिक ज्यादा रहती है तो वो कौन सा हो जाएगा आपके? बिहार का। आपसे प्रश्न पूछेगा किस राज्य का लिंगानुपात कम है, तब आपको हरियाणा बोलना है। लिंगानुपात ज्यादा बोले तो किसका बताना है? केरल का। लेकिन पंजाब के बारे में क्या प्रश्न बनता है कि पंजाब राज्य का गठन कब हुआ था? 1 नवंबर 1966 को। और पंजाब राज्य से किसको बना दिया आपके? हरियाणा को बना दिया। ये भी थोड़ा सा ध्यान देना दोस्तों। अगले प्रश्न को देखते हैं।
हरियाणा का जो लिंगानुपात है प्रत्येक 1000 पुरुषों पर 879 महिलाएं पाई जाती है, आठ सौ नवासी महिलाएं पाई जाती है। जबकि केरल में 1000 पुरुषों पर एक हजार चौरासी महिलाएं पाई जाती है, यानी कि तुलना के अकॉर्डिंग चौरासी महिलाएं क्या है, ज्यादा हैं। अगले प्रश्न को देखिए, अगले प्रश्न में क्या देंगे, सत्रिया नृत्य भारत के किस एक राज्य का क्लासिकल डांस है? सत्रिया क्लासिकल डांस का नाम क्या है? सत्रिया। और इस सत्रिया नृत्य को जो मान्यता दी गई थी ये 2000 में दी गई थी। कब दी गई थी? 2000 में। देखो भारत में सबसे पहले क्लासिकल नृत्य की जो मान्यता दी गई थी वह 1932 में दी गई थी। कब दी गई थी? और 1932 में सबसे पहले मिलती भरत, भरतनाट्यम, भरतनाट्यम। तो सबसे पहले क्लासिकल डांस का दर्जा किसे मिला? भरतनाट्यम। इसलिए सबसे प्राचीन आपसे क्लासिकल डांस बोले तो आप क्या बोलोगे? और सबसे नया क्लासिकल डांस बोले, सबसे नया, तो आप क्या बोलोगे? सत्रिया। और भारत में क्लासिकल जो डांस में अगर बात की जाए तो वो कौन सा क्लासिकल डांस है जिसको नौवें का दर्जा मिल रहा है? छऊ, जो बिहार, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल तीन राज्यों में होगा। लेकिन अभी क्लासिकल डांसों की संख्या कितनी है भैया? जिसमें से पूछा जाता है मणिपुर का मणिपुरी, क्या नाम भैया? मणिपुरी। वहीं असम की अगर बात करें तो क्या बताओगे? सत्रिया। तो इन दोनों में आपके क्लासिकल डांस है, लेकिन उड़ीसा मिजोरम में, सॉरी पश्चिम बंगाल और आपके मिजोरम में क्लासिकल डांस नहीं है। लेकिन छऊ को जैसे ही मान्यता मिलती है तो ये पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और आपके कहाँ का कहलाएगा? बिहार का। एक छोटा सा प्रश्न बताइए मुझे, क्लासिकल डांस में कथकली नृत्य का कहां से संबंध है? कथकली केरल से। मोहिनीअट्टम की बात करें तो भी क्या बताना है? केरल। लेकिन एक क्लासिकल डांस मिलेगा आपको कथक, क्या नाम मिलेगा दोस्तों? कथक। ये याद रखना उत्तर भारत का। कहां का है दोस्तों? ये उत्तर भारत का या उत्तर प्रदेश बोल सकते हो। लेकिन एक नृत्य नाम मिलेगा ओडिसी, उड़ीसा से। मणिपुरी मणिपुर से। एक नृत्य मिलेगा आपको कुचिपुड़ी, तो कहां का है? आंध्र प्रदेश का। और एक मिलेगा भरतनाट्यम, और भरतनाट्यम कहां का है भैया? तमिलनाडु का। तो सबसे प्राचीन classical dance, classical dance, classical dance में नया सत्रिया का संबंध। और यहां पर एक लोक नृत्य बहुत फेमस है, लोक नृत्य जिसका नाम आता है बिहू। क्या नाम आता है? बिहू। तो आपसे प्रश्न आएगा बिहू लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है? असम से। वेरी गुड, धन्यवाद। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, फटाफट से अपने क्वेश्चन को लगाइए। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत इनमें से किस साल में की गई थी? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, आपको पता है दादा साहेब फाल्के द्वारा जो पहली एक फिल्म का निर्माता था उस फिल्म का नाम था राजा, राजा हरीश, हरीश चंद्र। और राजा हरिश्चंद्र भारत की पहली फिल्म बनी थी 1913 में। और ये भारत की पहली क्या थी? बोलती नहीं थी, ये कैसी फिल्म थी? मूक फिल्म। कैसी फिल्म थी भैया? मूक फिल्म, यानी कि साइलेंट फिल्म। आपको ध्यान देनी है।
फिल्म, मूक फिल्म। अब एक बात बताइए, दादा साहेब फाल्के नामक जो पुरस्कार है दोस्तों, ये किस क्षेत्र में मिलता है? सिनेमा। किसमें मिलता है? सिनेमा बोलो चाहे आप बोलो फिल्म, क्या बोलो? और पूरे विश्व में सबसे बड़ा जो फिल्म जगत का पुरस्कार, उसका नाम क्या है? ऑस्कर। क्या नाम भैया? और ऑस्कर पुरस्कार की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनतीस में। कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिका की ड्रामा कंपनी के द्वारा दिया जाता है। जबकि भारत में दादा साहेब पुरस्कार की जो स्थापना हुई थी वो किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में। दादा साहेब द्वारा एक पहली फिल्म बनाई गई, इसका नाम क्या है? राजा हरिश्चंद्र। और राजा हरिश्चंद्र फिल्म कब आई थी? उन्नीस सौ तेरह में। भारत की पहली बोलती फिल्म बोलेगा आपसे, भारत की पहली बोलती फिल्म, और भारत की जो पहली बोलती जो फिल्म है दोस्तों वो याद रखना आलम आरा। कौन सी है? आलम आरा। और आलम आरा का प्रकाशन कब किया गया था? उन्नीस सौ इकतीस में। भारत की पहली रंगीन फिल्म, ठीक है ना, तो आपको बताना है किशन कन्हैया, किशन कन्हैया आपको बताना है रंगीन। और बोलती आलम आरा, मूक फिल्म बोले तो आपको क्या बताना है? राजा हरिश्चंद्र। मूक फिल्म का प्रकाशन कब हुआ था? उन्नीस सौ तेरह में। और उन्नीस सौ तेरह में ही बताते हैं कि अल्फ्रेड नोबेल ने एक पुरस्कार जीत, सॉरी रविंद्रनाथ टैगोर ने एक पुरस्कार जीता था जिसका नाम क्या था? नोबेल पुरस्कार। किस क्षेत्र में? साहित्य के क्षेत्र में। और उन्नीस सौ तेरह के अंदर सोहनलाल बहुगुणा, सॉरी लाला हरदयाल शर्मा ने सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में गदर पार्टी की क्या की थी? स्थापना। अगले प्रश्न को देखिए, अगले प्रश्न में क्या देंगे? भारत के सबसे प्राचीन भूखंड इनमें से कौन सा है? देखो भारत का जो स्वरूप है वो चार भौतिक प्रदेश में, मुख्य रूप से कितने भौतिक प्रदेश में? चार। लेकिन हम किताबों में कितना पढ़ते हैं? छह। लेकिन चार भौतिक प्रदेश आपके कौन कौन से? एक तो पर्वतीय, कैसा भैया? पर्वतीय। एक आपका कैसा मिलेगा? मैदानी। एक कैसा मिलेगा? मैदानी। और एक याद रखना आपको पठारी। एक कैसा याद रखना है? पठारी। और एक याद रखना आपको तटीय। कैसा प्रदेश? तटीय। तो इनमें से सबसे पहले जो निर्माण हुए थे वो ज्वालामुखी से किसके निर्माण हुए थे? पठारों के। तो भारत का सबसे प्राचीन जो क्षेत्र है वो कौन सा है? और सबसे बड़ा भी आपसे पूछ ले, सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश भी कौन सा है? प्रायद्वीपीय पठार, जिसे हम क्या बोलते हैं? दक्षिण भारत। क्या बोलते हैं? दक्षिण भारत। तो सबसे प्राचीन भूभाग इसमें से कौन सा है? प्रायद्वीपीय पठार। सबसे नया याद रखना, सबसे नया, नया भौतिक प्रदेश तो कौन सा हो जाएगा? गंगा का मैदान, जिसे हम क्या बोलते हैं? उत्तरी, उत्तरी मैदानी, मैदानी भाग, उत्तरी मैदानी भाग। कोई दिक्कत को नहीं, क्यों, क्यों गयो? और वो चल चमेली बाजार में तुझे झूला झुलाऊं। इधर आ जा। भारत के कौन से राज्य में इनमें से किसी एक का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? मनीष बताएगा। देखो भारत का जो जनघनत्व, कई बार प्रश्न आता है सर भारत का जनघनत्व, देखो जनघनत्व का अर्थ पूछ लेता है कई बार। देखो जनघनत्व का मतलब होता है प्रति, प्रति वर्ग, वर्ग किलोमीटर में रहने वाले, रहने वाले व्यक्तियों की संख्या, व्यक्तियों की संख्या। तो व्यक्तियों की संख्या को हम क्या बोलते हैं? जनघनत्व। और भारत का जनघनत्व है 382। कितना है? एक आंकड़ा याद रखना है 1106 और एक आंकड़ा याद रखना है 17। तो सबसे कम 17 है और 17 किसका है भैया? अरुणा, अरुणाचल का। किसका भैया? और सबसे ज्यादा किसका है? ज्यादा पूछे तो, तो ये ज्यादा मैंने थोड़ी देर पहले बताया था किसका भैया, ये बिहार का। लेकिन आपको ये तो राज्यों की बात कर ली मैंने, राज्यों में, लेकिन अगर प्रश्न आ जाए यूटी क्षेत्र में, यूटी क्षेत्र में ज्यादा पड़ता है आपके दिल्ली का। किसका पड़ता है? दिल्ली का। और दिल्ली का है 11,320। किसका है? और यूटी क्षेत्र में सबसे कम की बात करें तो कम में याद रखना अंडमान निकोबार का। और इसका कितना है प्रत्येक वर्ग किलोमीटर व्यक्ति कितने रहते हैं? 46। तो जनघनत्व का मतलब समझो कि एक वर्ग किलोमीटर में कितना आदमी रहे, तो सारो ज्यादा आदमी खड़ा रहे दिल्ली में, ठीक है ना। तो सबसे ज्यादा जनघनत्व वाला राज्य क्षेत्र बोल दे तो राज्य क्षेत्र बताइए तो आपको दिल्ली बताना है, लेकिन ओनली फॉर राज्य पूछे तो क्या बताना है? सबसे कम राज्य पूछा तो यहां पे राइट उत्तर क्या हो जाएगा? भारत का सूर्य उदय का देश किसको बोलते हैं? सूर्य उदय का देश किस राज्य को बोला गया है? तो आप बोलोगे अरुणाचल प्रदेश। भारत का सबसे पूर्वी राज्य भी पूछे तो क्या बोलोगे? अरुणाचल प्रदेश। अगर प्रश्न आ जाए अरुणाचल प्रदेश की राजधानी का नाम क्या है? ईटानगर। क्या नाम भैया? ईटानगर, ठीक है ना, ये याद रखना। कर दोगे? क्या लिखा है ये? करवा तो रखे हैं कॉपी में, पोज पास ना छोड़ दियो थे। आज अगले प्रश्न को देखिए, इनमें से कौन सी चोटी भारत के अंदर स्थित है या नहीं है? नहीं पूछ रहा है। तो निम्नलिखित में से किस, कौन सी चोटी है जो भारत के अंदर नहीं? देखो के टू, के टू पड़ती है पीओके में, कहां पड़ती है? लेकिन जो एरिया है वो किसका है भैया? तो लद्दाख हमारा है ना, इसलिए हम इसको बोलते हैं। कंचनजंगा की अगर बात करें तो ये सिक्किम में, कहां पे पड़ती है? सिक्किम में। तो इसका मतलब ये भी है। लेकिन जो नंदा देवी ये कहां पड़ती है? उत्तराखंड में। कहां पड़ती है? याद रहने लग गए तेरे तो, उत्तराखंड में। तो यहां का राइट उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड। लेकिन कई बार चोटियों की हाइट पूछ लेता है, इसकी हाइट है 7817 मीटर, माउंट एवरेस्ट की हाइट है अट्ठासी अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर, लेकिन जो कंचनजंगा इसकी हाइट है पिचासी अट्ठानवे मीटर। लेकिन वहीं पे आपके के टू की हाइट की अगर बात करें तो छियासी ग्यारह मीटर आपको ध्यान देनी। ये तो पड़ती है लद्दाख में, सिक्किम में, लेकिन माउंट एवरेस्ट जो पड़ती है कहां पड़ती है?
नेपाल में। याद रखना, नेपाल में इसको बोलते हैं सागर, सागर माथा। तो सागर माथा याद रखना। माउंट एवरेस्ट कई बार पूछा जाता है कि माउंट एवरेस्ट डे कब मनाया जाता है। माउंट एवरेस्ट डे जो बनाया जाता है ये आपके बनाया जाता है भैया आपके किस तारीख को? 29 मई को। कब मनाया जाता है? देखो ये माउंट एवरेस्ट चोटी है, अगर कोई व्यक्ति यहाँ से चढ़े, यहाँ से दोनों ओर से चढ़ेगा तो मरेगा, तो दोनों ओर से चढ़ेगा तो मरेगा, क्योंकि ऊँची चोटी गिर जाएगा। ट्रिक बनाई है मैंने ये, दोनों ओर से चढ़ेगा तो मैं से मरेगा, मैं से हो जाएगा मई, दोनों, दोनों का मतलब हो गया 29। क्या हो गया भैया? 29। तो माउंट एवरेस्ट दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 29 मई को। तो यहाँ पे राइट उत्तर क्या हो जाएगा आपके? Mount Everest. कई बार प्रश्न आता है कि दुनिया की सबसे ऊँची चोटी का नाम भी क्या है और माउंट एवरेस्ट किस महाद्वीप में पड़ती है और ये किस हिमा, किस पर्वत के ऊपर है ये। कई बार प्रश्न आता है कि दुनिया का सबसे नया पर्वत, दुनिया का सबसे ऊँचा पर्वत पूछे तो, दुनिया का सबसे ऊँचा पर्वत पूछे तो बताना रॉकीज, क्या बताओगे? दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला पूछे तो बताना एंडीज, क्या बताओगे? लेकिन दुनिया की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला बोले तो क्या बताओगे? दुनिया की सबसे नई पर्वत बोले तो, तो ये चार पाँच पर्सन आपकी पर्वत श्रृंखला से बनते हैं। सबसे ऊँची पर्वत श्रृंखला रॉकीज है जो आपके उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में पड़ता है। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज है जो दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में पड़ता है। दुनिया की सबसे पुरानी जो आपके पर्वत श्रृंखला है अरावली, ये एशिया महाद्वीप में पड़ती है। वहीं दुनिया की सबसे नई पर्वत श्रृंखला ये भी किस महाद्वीप में पड़ती है? एशिया में। जितनी जो चार पाँच बातें आपको नई लगती है ना तो दोस्तों सभी से हाथ जोड़, हाथ जोड़ के निवेदन है, लिख लिया करो, क्योंकि वीडियो चलने के बाद में, खत्म होने के बाद में कभी मन नहीं करता कि वीडियो को बैक देख लूँ, क्योंकि वीडियो एक तरीके से क्या होती है, फिल्म का चलचित्र होता है। जैसे फिल्म के चलचित्र को हम देख लेते हैं ना तो हाथों हाथ उसको देखने का मन नहीं होता, कई महीने के बाद देखने का मन करता है, तब तक आपके तोते उड़ जाते हैं। तो तोते नहीं उड़ाने आपको, बीच बीच में दो दो बातें बोलो वो लिख लिया करो। जैसे दुनिया की सबसे ऊँची पर्वत श्रृंखला रॉकीज है उत्तरी अमेरिका में, दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज है, दुनिया की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला अरावली है, दुनिया की सबसे नई पर्वत श्रृंखला कौन सी है? हिमालय। और हिमालय की ऊँची चोटी का नाम क्या है? Mount Everest. ये जितनी भी चोटी आपको दिखाई दे रही है ये सारी की सारी किस पर्वत की हैं चोटियाँ? हिमालय की। तो कई बार प्रश्न आ जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सी चोटी हिमालय की नहीं है, तो ये एशिया महाद्वीप में हिमालय पर्वत है। हिमालय पर्वत में आपको दे देगा एक चोटी का नाम दे देगा आपको गुरु शिखर। क्या नाम देगा? अब आपको ऑप्शन दे दिए ये चारों, ये पाँचों, ये पाँच चोटियाँ लिख दी मैंने। कितनी चोटी लिख दी? एक दो, एक तीन, एक चार, एक पाँच। इनमें से कौन सी चोटी हिमालय की नहीं है?
वेरी गुड, क्योंकि अरावली जो पर्वत श्रृंखला वो हिमालय का भाग नहीं है। अरावली पर्वत श्रृंखला आपके प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश का भाग है, ये प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश का, पर्वतीय प्रदेश का भाग नहीं है दोस्तों। एक तो सेशन को बिल्कुल भी शेयर नहीं करते, जितने भी नालायक देख रहे हैं कम से कम एक सेशन को शेयर तो करे। एक विद्यार्थी एक विद्यार्थी को शेयर करेगा, यानी कि आप जितने हो तो उसके डबल तो हो जाएंगे। तो सभी से निवेदन है जितने भी लाइव देख रहे हैं सारे सेशन को शेयर करें भाई। अगले प्रश्न को देखिए भाई साहब, मानो कौन थे? भारत में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम की शुरुआत इनमें से किस साल की गई थी? अब कई बार तो ये समझ में नहीं आता गुरुजी ऑपरेशन फ्लड क्या है। देखो ऑपरेशन फ्लड का संबंध है भारत में दूध को उत्पादन का देने के लिए, तो इसको बोलते हैं दुग्ध क्रांति। क्या बोलते हैं? दुग्ध क्रांति। इसको कई किताबों में दुग्ध क्रांति ना मिलके इसको मिलती है श्वेत क्रांति। क्या मिलती है? श्वेत क्रांति। तो श्वेत क्रांति का मतलब है कि दूध यानी कि जो डेयरी विकास है, डेयरी में उत्पादन लाना, तो डेयरी हो गया, दूध हो गया, इन प्रोडक्ट में बढ़ावा देने के लिए श्वेत क्रांति चलाई गई थी। और इसके जो फाउंडर थे, इसके जनक थे, वो पूछे जाते हैं। अरे वाह अर्जुन, दिल जीत लियो तो यार, गोज में पचास सौ को नोट पड़े यार तो तन पक्को दियो यार, गोज बटुए ऊपर रह गयो। वर्गीज कुरियन, क्या नाम भैया? वर्गीज कुरियन। वाह यार अर्जुन, यानी कि श्वेत क्रांति का जनक पूछे तो क्या बताओगे? वर्गीज कुरियन। तो लेकिन वहीं पे याद रखना हरित क्रांति का जनक, हरित क्रांति का जनक, तो हरित क्रांति का जनक आ जाए तो याद रखना नॉर्मन, नॉर्मन बोरलो, सीधा बोरलोग। लेकिन हरित क्रांति का जनक भारत में पूछे, आपको प्रश्न देगा कि हरित क्रांति का जनक भारत में या भारत की हरित क्रांति का जनक, तो देना है आपको एम एस स्वामी, स्वामीनाथन। तो दिमाग को थोड़ा सा मजबूत बना, हरित क्रांति का संबंध बताना नॉर्मन बोरलो, लेकिन हरित क्रांति का संबंध भारत में पूछे तो एम एस स्वामीनाथन। हरित क्रांति का फ-, संबंध था भैया खाद्यान्न फसल, किससे था? खाद्यान्न फसल, या आप सीधा सीधा रूप से बोल सकते हो कृषि, क्या बोल सकते हो? लेकिन श्वेत क्रांति की जो शुरुआत हुई थी 1970 में, कब हुई थी? 1970 में। और दुग्ध उत्पादन में विश्व का पहला देश पूछ लेता है, विश्व का पहला देश है भारत, दूसरे नंबर पे यूएसए और तीसरे पे है चीन। कौन सा भैया? चीन। तो कई बार प्रश्न आता है दूध में पाए जाने वाले तत्व का नाम, एक तो होता है कैसिन, क्या नाम होता है? कैसिन। एक होता है कैरोटीन। अगर दूध हल्के रंग का सफेद हो रहा है आपके, सॉरी सफेद हो रहा है तो वो आपके कैसिन के कारण, लेकिन दूध हल्के रंग का पीला हो रहा है वो कैरोटीन के कारण। दूध की शुद्धता को मापने के लिए लैक्टोमीटर का प्रयोग करते हैं। किसका करते हैं? लैक्टोमीटर का। लेकिन दूध में एक अम्ल या एसिड पाया जाता है जिसको लैक्टो, लैक्टोबैसिल तो एक प्रक्रिया है, दूध से क्या जमना? दही।
लैक्टिक। क्या होता है? लैक्टिक अम्ल किसमें पाया जाता है आपके? दूध या दही के अंदर पाया जाता है, ये आपको ध्यान देना है। और साइंस वाले गुरुजी हमें बताएँगे अच्छे से दूध क्या चीज है, दूध पीना चाहिए नहीं पीना चाहिए। भारत के अंदर सबसे बड़ी तेल शोध शाला इनमें से कौन सी जगह है? देखो कई बार क्या होता है, आपसे सबसे बड़ी की बजाय ये पूछ लेगा प्रथम, देश की सबसे प्रथम, तो प्रथम आपको बतानी है प्रथम। तो प्रथम थी डिगबोई। क्या थी? डिग, डिगबोई। और डिगबोई ये 1901 में इसकी शुरुआत हुई थी, किस राज्य में पड़ती है? असम में। कई बार प्रथम पूछ लेगा, लेकिन यहां प्रथम नहीं पूछा, सबसे बड़ी पूछ लिया। तो सबसे बड़ी आपकी कौन सी है? जामनगर। और ये जामनगर कहां है? कहां है भैया? ये गुजरात में। रख लोगे? तो भारत में कच्चे तेल के लिए, खनिज तेल के लिए जाना जाता है मुंबई हाई। तो कच्चा तेल हो गया आपके, खनिज तेल हो गया, तो मुंबई बताना है। सबसे बड़ी आपके तेल शोधशाला आपके कौन सी हो गई? जामनगर। अगले प्रश्न में देखिए क्या दिया गया, भारत का पूर्वी समुद्री तट इनमें से किस नाम से जाना जाता है? देखो ये दो तट आपको, एक तो ये आपके पश्चिमी हो गया और ये कौन सा हो गया आपके, तो ये वाली बात कर रहा है, इस तट की बात कर रही है, क्योंकि ये तो आपके गुजरात का तट है। किसका ये? गुजरात से गोवा, गुजरात से भैया गोवा। वहीं पे ये मालाबार तट की अगर बात करें तो ये कहां का है? केरल का। और आपके कोरोमंडल तट की अगर बात करें तो ये कहां का पड़ता है? पूर्वी तट है, और लेकिन राज्य पूछे तो तमिलनाडु। वहां पे दीघा तट की बात करें, ये आपके गुजरात और महाराष्ट्र के बीच का क्षेत्र है ये। तो यहाँ का राइट उत्तर क्या बन जाएगा आपके? तो इसने यही तो पूछा है कि पूर्वी समुद्री तट को हम क्या बोलते हैं? जब भारत में मानसून लौटता है ना, लौटता हुआ मानसून जाड़ों में यानी कि सर्दियों में वर्षा करता है, अक्टूबर नवंबर में। कब करता है? अक्टूबर नवंबर में वर्षा करता है। लेकिन जब भारत में मानसून आता है तो ये कौन से तट पे वर्षा करता है? मालाबार तट। और मालाबार तट कहां पड़ता है आपके? और ये जो मानसून आता है इसको बोलते हैं दक्षिणी पश्चिमी मानसून। जो मानसून जाता है उसको बोलते हैं उत्तरी पूर्वी मानसून। तो उत्तरी पूर्वी मानसून वर्षा कहां करता है? उत्तरी पूर्वी मानसून, एक तो ये प्रश्न आता है। और दक्षिणी पश्चिमी मानसून भारत में सबसे पहले आता है, दक्षिणी पश्चिमी मानसून। तो आप बोलोगे मालाबार तट किस राज्य का? केरल का। कोरोमंडल तट किस राज्य का है? और एक बात बताइए मुझे, तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अर्जुन ही बता सकता है उसका उत्तर तो। हम्म, कौन सी? ऑप्शन दो, अन्नाईमुड़ी और डोडा बेटा। हम्म, दक्षिण भारत की दूसरी पूछे तो डोडा बेटा, दक्षिण भारत की पहली बोले तो अन्नाईमुड़ी, जो केरल में पड़ती है। तो डोडा बेटा तू तो बोल ही नहीं सकता। भारत कौन से गोलार्ध में स्थित है? भारत बताना कौन से गोलार्ध में उपस्थित है भाई भारत।
एक बात बताइए, ये आपके ग्लोब है, ये क्या है? अब आपको पता है ये भारत है, ये क्या है भैया? अगर भारत को आधे आधे भाग में पढ़ता है तो भारत को ऐसे आधे भाग में पढ़ लो। अब भारत को ऐसे भी तो आधे भाग में पढ़ सकते हो, आधा गोला, ये भी आधा गोला, ये भी आधा गोला, ये भी आधा गोला, ये भी। अब ये भारत की जो दिशा पड़ गई, अब ये दिशा कौन सी दिशा में, ये उत्तर है और ये कौन सा है, यानी कि भारत अगर ऐसे देखे तो उत्तरी गोलार्ध, ऐसे देखे तो पूर्वी गोलार्ध, तो दोनों की डायरेक्शन बता दी रीजनिंग के अकॉर्डिंग। तो यहाँ का राइट उत्तर क्या हो जाएगा अपने, उत्तरी पूर्वी गोलार्ध। तो भारत किस गोलार्ध में, लेकिन कभी प्रश्न आ जाए भारत कौन से गोलार्ध में, अगर सिंगल गोलार्ध देगा तो क्या पूछेगा, क्योंकि भारत उत्तरी गोलार्ध को माना जाता अपने, क्योंकि जो ये काटने का काम करती है कौन सी रेखा है, भूमध्य रेखा, इसके कारण हमें पता चलता है भारत उत्तरी गोलार्ध में। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया, केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के न्यायिक क्षेत्र का कार्य। आपको क्या दे देगा, कोई हाईकोर्ट का नाम दे देगा, क्या दे देगा, हाईकोर्ट, और बोल देगा ये हाईकोर्ट के अंदर कौन कौन से क्षेत्रों का क्षेत्राधिकार आता है। जैसे आपको दे देगा कि जो हरियाणा के कभी व्यक्ति अपना कोई केस लड़ेंगे तो वो किस हाईकोर्ट में लड़ेंगे, तो हरियाणा और पंजाब और चंडीगढ़ का तीन ही हाईकोर्ट, एक ही हाईकोर्ट है जिसका नाम आता है पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट। जैसे राजस्थान वालों का जो क्षेत्राधिकार है वो कौन सा हाईकोर्ट है, जोधपुर हाईकोर्ट है, राजस्थान का तो स्वयं है। लेकिन ऐसे कुछ केंद्र शासित प्रदेश जैसे गोवा का, अगर प्रश्न आ जाए कि गोवा राज्य का जो क्षेत्राधिकार है वो कौन सा हाईकोर्ट है, तो मुंबई हाईकोर्ट, जिसे बंबई हाईकोर्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या दिया गया, लक्षद्वीप। और लक्षद्वीप कहाँ पड़ता है दोस्तों, लक्षद्वीप यहाँ पड़ता है। अब लक्षद्वीप के नजदीक कौन है आपके, केरल है। कौन है भैया? इसलिए लक्षद्वीप का क्षेत्राधिकार किस हाईकोर्ट के पास है, केरल के पास। देखो तमिलनाडु के पास जो क्षेत्राधिकार है वो किसका है, पांडु, पांडुचेरी का। किसका भैया? तो कई बार प्रश्न आता है कि पांडुचेरी अपना जो क्षेत्राधिकार है वो किस हाईकोर्ट के पास आता है, तमिलनाडु। लेकिन तमिलनाडु के हाईकोर्ट का नाम क्या है, चेन्नई हाईकोर्ट। वहीं पे बॉम्बे हाईकोर्ट की अगर बात करें तो इसके पास एक महाराष्ट्र का है, एक गोवा का है, और एक और पड़ता है जिसका नाम आता है दमन व दीप, और एक इसके साथ और जोड़ दिया, और दादरा नगर हवेली, नगर हवेली। अब वहीं पे अगर देखा जाए आपके कलकत्ता हाईकोर्ट के अंदर एक तो कलकत्ता यानी कि पश्चिम बंगाल खुद है, और एक और है अंडमान निकोबार द्वीप समूह प्रदेश। तो ये क्षेत्राधिकार आते हैं। जैसे एक आपसे प्रश्न दे देगा कि सर जो आपके जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख, इनका क्षेत्राधिकार कौन सा हाईकोर्ट है, तो आपको बोलना जम्मू एंड कश्मीर। तो इन दोनों का एक ही है जिसका नाम आता है जम्मू एंड कश्मीर।
खा गया रोट खा खा के सो गया ये, वो ऊपर न कर दी टांग। सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या को कौन बदल सकता है? यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या देखी जाए, देखो सुप्रीम कोर्ट में एक टाइम आपके एक प्लस में सात न्यायाधीश थे, कितने थे? फिर धीरे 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 करते करते आज इसके अंदर है तैंतीस प्लस में एक है, आपके टोटल कितने हैं? चौंतीस। देखो सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या में बदलाव करना ये सारा काम किसका होता है? किसका होता है? संसद का। तो राइट उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा? हाँ, कानून द्वारा संसद, यानी कि कानून द्वारा आपका कानून बना के संसद इसमें बदलाव कर सकती है। लेकिन कई बार प्रश्न आएगा कि सुप्रीम कोर्ट में जो जज है ना, ये जज, जजों की नियुक्ति कौन करता है? वेरी गुड, नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। और इनको शपथ भी कौन दिलाएगा? और इनको ये अपना त्यागपत्र भी किसको देंगे? राष्ट्रपति। सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान में न्यायाधीशों की संख्या कितनी बोलोगे आप? लेकिन इस चौंतीस में से कार्यरत कितने? कार्यरत जो काम कर रहे हैं, एक प्लस में आपके एक प्लस में पच्चीस या हाँ एक प्लस में पच्चीस बराबर में छब्बीस। तो कितने वर्तमान में काम कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में? छब्बीस। ये याद रखना आपको। सबसे बड़ा हाई कोर्ट आपके इलाहाबाद हाई कोर्ट है, वो हाई कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट का हेड ऑफिस कहां पे है? दिल्ली बोलोगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश कौन है? मुख्य न्यायाधीश, हाँ तो याद रखना वाई डी चंद्रचूड़, चंद्रचूड़, ठीक ना। तो इसका पूरा नाम आता है यशवंत धनंजय। क्या आता है आपका? हाँ, यशवंत धनंजय चंद्रचूड़। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिए गए। चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताना है। चिकित्सा के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में आपको शारीरिक चिकित्सा बोलते हैं, क्योंकि नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में मिलता है? कितने मिलता है? छह क्षेत्र में। एक बात किया जाए तो साहित्य, और एक बात किया जाए तो भौतिक, और एक बात किया जाए तो आपके रसायन, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, और एक बात किया जाए तो शांति, एक बात की जाए तो आपके अर्थशास्त्र, और एक आपके बात की जाए तो शारीरिक विज्ञान, शारीरिक विज्ञान या इसको हम बोलेंगे चिकित्सा। क्या बोलेंगे? चिकित्सा। तो कितने क्षेत्र में? देखो शांति का जो नॉर्वे यानी कि जो पुरस्कार है कौन सी सरकार देती है? नॉर्वे। अब बाकी बच गए आपके पांच, तो ये कौन से देती है आपके? स्वीडन। कौन देती है? स्वीडन। तो स्वीडन कितने क्षेत्र में?
स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम। डेनमार्क किसकी है? डेनमार्क एक खुद कंट्री है, ठीक है। तो यहाँ देखना आपके चिकित्सा के क्षेत्र में सबसे पहले जो आपको नोबेल पुरस्कार मिला वो किसको मिला? लेकिन आपके एस चंद्रशेखर राव को जो मिला था आपके किसमें मिला था? रसायन में। किसमें मिला था? रसायन में। तो डॉक्टर हरगोविंद को जो मिला था ये आपके 1968 में। कब मिला था? 1968 में। ये आपके किसमें मिला था? चिकित्सा में। वहीं पे अमर्त्य सेन को अगर बात की जाए तो ये मिला था आपके अर्थशास्त्र में। किसमें मिला था? अर्थशास्त्र में। और अर्थशास्त्र में मिला था इसको उन्नीस सौ अट्ठानवे में। कब मिला था? उन्नीस सौ अट्ठानवे में। वेरी गुड दोस्तों, अगले प्रश्न को देखिए क्या दिए गए। भारत के अंदर मुगल वंश का संस्थापक कौन है? देखो मुगल वंश के दो बातें सुनना। देखो मुगल वंश का एक तो पूछता है वास्तविक, वास्तविक संस्थापक, वास्तविक संस्थापक। तो वास्तविक संस्थापक की अगर बात करेंगे तो क्या बताओगे? अकबर। लेकिन प्रश्न में क्या दिया गया यहाँ पे? सीधा पूछ रहा है संस्थापक कौन था, क्योंकि मुगल वंश जो चला था ये 1526 से लेकर आपके अठारह सौ सत्तावन तक। कब चला था? इसमें जो अंतिम था वो था बहादुर, बहादुर शाह जफर। तो बहादुर शाह जफर को हम क्या बोलते हैं? मुगल साम्राज्य यानी कि अठारहवां या अंतिम शासक, अंतिम शासक, मुगल वंश का शासक। लेकिन यहाँ पे कौन था? बाबर। तो बाबर पहला था, इसलिए बाबर को हमने क्या नाम दे दिया? संस्थापक। लेकिन मुगल वंश किस शासक ने ज्यादा प्रचलित हुआ था ये? तो आपके अकबर। तो वास्तविक पूछे तो अकबर बताना है, लेकिन सीधा बोले तो बाबर। लेकिन बाबर ने मुगल वंश पे राज कब से लेकर कब तक किया? तो 1526 से लेकर 1530 तक। और बाबर के बाद इसका बेटा यानी कि इसके बड़े बेटे, सॉरी इसके चार बेटे थे, बड़े बेटे का नाम था हुमायूं, और हुमायूं गद्दी पे आता है। हुमायूं के बाद गद्दी पे आया अकबर, अकबर के बाद आया आपके जहांगीर, और जहांगीर के बाद जो गद्दी पर आया उसका नाम आता आपके शाहजहां, और शाहजहां के बाद आया था औरंगजेब, और औरंगजेब के बाद आपके जो गद्दी बैठता है तो वो आपको याद रखना बहादुर शाह। कौन बैठा था? बहादुर शाह प्रथम बैठा था। बहादुर शाह सेकंड तो लास्ट हो जाएगा आपके। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया, नेक्स्ट प्रश्न को। भारतीय गैंडे, अभी जस्ट पढ़ा था कि भारतीय गैंडे और भारतीय गैंडे भी कैसे, एक सींग वाले गैंडे। तो भारतीय गैंडे या एक सींग वाले गैंडे निम्नलिखित में से किस राज्य में पाए जाते हैं? जय हिंद सर जी, जय हिंद मनोज भाई, नमस्कार मनोज भाई। तो प्रश्न दिया गया भारतीय गैंडे इनमें से किस स्थान पे पाए जाते हैं? तो याद रखना आपके काजीरंगा, और काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पड़ता है? असम में। कहाँ पड़ता है? असम में। तो एक सींग वाले गैंडे के लिए फेमस कौन सा आपके? काजीरंगा। एक सींग वाले गैंडे भारत के दो ही राज्यों में पाए जाते हैं, एक असम में और एक पश्चिम बंगाल में, इतना ध्यान देना। वहीं पे देखो कान्हा नेशनल पार्क, आपने बारह, बारहसिंगा, बारहसिंगा सुना होगा आपने। बारहसिंगा नामक एक क्या होता है, हिरण होता है, उस प्रकार का एक जिंदावर पाया जाता है, वो कहां पाया जाता है? आपके मध्य प्रदेश में। वहीं पे गिर नेशनल पार्क, ये एशियाई एशियाई, एशियाई शेर पाए जाते हैं। भारत का एकमात्र राज्य जहां एशियाई शेर कहां पाए जाते हैं? गिर में। इसलिए भारत का राष्ट्रीय पशु एशियाई शेर को 1973 में हटा दिया और क्या कर दिया? बाघ को कर दिया, क्योंकि बाघों की संख्या खत्म हो रही थी धीरे धीरे। उसके बाद में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, ये कहां पड़ता है आपके? उत्तराखंड में। कहां पड़ता है? उत्तराखंड में। ये कहां पड़ता है आपके? गुजरात में, जिम कॉर्बेट। और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क किसके लिए फेमस है? बाघों के लिए। किसके लिए फेमस है भैया? तो कई बार क्या हुआ है, जानवर के बारे में पूछ ले कि कौन सो जानवर किस नेशनल पार्क में पाया जाता है, तो सारी बातें मैं थाप छाप दी था आगे। अगला प्रश्न देखिए क्या दिया गया। नेक्स्ट प्रश्न देखना, सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम महिला न्यायाधीश का नाम बताना है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोई महिला न्यायाधीश बनी है? बिल्कुल बनी है सर। अभी तक हमारे सुप्रीम कोर्ट में 8 महिलाएं क्या बनी है? 8 महिलाएं न्यायाधीश बनी है। 8 महिलाएं क्या बनी है? ओनली फॉर न्यायाधीश। लेकिन याद रखना अभी तक हमारे मुख्य न्यायाधीश, न्यायाधीश तो मुख्य न्यायाधीश पद पे कोई भी क्या नहीं आई, महिला नहीं बनी, महिलाएं नहीं आई, कोई मुख्य नहीं बनी, सीधी क्या बनी है? न्यायाधीश बनी है। और उसका नाम आता है मीरा साहिब फातिमा बीबी, मीरा साहिब फातिमा बीबी। देखो कई बार यह प्रश्न आता है कि कर्णम मल्लेश्वरी का संबंध क्या है। कर्णम मल्लेश्वरी ने क्या किया था भैया आपके 2000 के अंदर आपके ओलंपिक खेल में, ओलंपिक गेम में, ओलंपिक गेम में एक पदक जीता। क्या जीता? पदक। यानी कि पहली भारतीय महिला जो ओलंपिक खेल में पदक जीत रही है, और कैसा? ब्रॉन्ज पदक, जिसको क्या बोलते हैं? कांस्य पदक। और कर्णम मल्लेश्वरी का संबंध किससे बोलोगे आप? भारोत्तोलन से। किससे बोलोगे? भारोत्तोलन से। तो कई बार प्रश्न आता है कि ओलंपिक खेल में किस महिला ने सबसे पहले पदक जीता, तो आप बोलोगे भारोत्तोलन ने, और सन 2000 के अंदर, और कैसा पदक जीता? कांस्य पदक। ओलंपिक खेल में क्या किसी महिला ने गोल्ड मेडल जीता है, तो आप बोलोगे सर अभी तक नहीं जीता गोल्ड, लेकिन हाँ पुरुष ने जीता है, और पुरुष दो हैं आपके, एक नीरज चोपड़ा और एक अभिनव बिंद्रा आपको बताने। मनोज जुड़े के, वेरी गुड भाई साहब, मनोज के लिए लड्डू बांटे जाएंगे आज जुड़ा है तो। पहले भारतीय अंतरिक्ष यात्री का नाम बताइए। तो पहले अंतरिक्ष यात्री, देखो सीधा प्रश्न आ जाए, अंतरिक्ष में जाने वाला पहला व्यक्ति, तो आपको बताना है नील, गलत हो जाएगा क्योंकि तो चांद पे था, तो आपको कुछ भी पूछ लो तो याद रखना है मेजर, मेजर यूरी, क्यों मेजर ध्यानचंद कोई हॉकी को जादूगर है क्या? मेजर यूरी गागरिन। तो मेज, मेजर यूरी गागरिन कब गया था? 1961 में, और ये गया था पूर्व, पूर्व सोवियत, सोवियत संघ एक देश था, लेकिन आज इस देश को हम क्या बोलते हैं? ओनली फॉर रूस। तो ये रूस का था। भारत की ओर से जाने वाला पहला व्यक्ति कौन था और ये किस वर्ष गया था? 1984 में। और भारत की पहली महिला, वो भारत की दूसरी महिला अंतरिक्ष में आने वाली, लेकिन अंतरिक्ष में लंबे समय तक, लंबे समय तक बनी रहने वाली, लगभग आपके बताते हैं ये तीन सौ पिचासी दिनों के आसपास रही थी अंतरिक्ष में, एक साल से ऊपर ठहरने वाली अंतरिक्ष में। तो आपका जवाब क्या होगा? विलियम, सुनीता विलियम्स, जिसका संबंध कहां से? गुजरात से। कहां से? गुजरात से। लेकिन कल्पना चावला का संबंध अगर आपसे पूछ ले तो बताना आपके हरियाणा के करनाल से, लेकिन इसने बाद में अमेरिका की क्या ले ली थी? नागरिकता है। अरे अंतरिक्ष में अंतरिक्ष सूट होते हैं, अंतरिक्ष जेट होता है, सारी चीजें होती हैं, राशन वगैरह एडवांस जाता है भाई साहब। हम्म अंतरिक्ष में वापस धरती पे कोई आ जाए नहीं तो भाई साहब हम चाले कौन सा मरे को नहीं, शरीर एकदम न्यू मान ले एकदम प्रकार को लोगड़ हो जाए, रुई हो जाए जमाई, पैर किन्ने धरे किन्ने टिके, काचा काटे मैंने। अगला देखिए, बनी ठनी नामक प्रसिद्ध चित्रकृति इनमें से कौन सी चित्रकला से संबंधित है? बनी ठनी एक पेंटर है, ये सॉरी एक पेंटिंग है, और ये अजमेर के किशनगढ़ शैली से संबंधित है। किससे? अजमेर की किशनगढ़ शैली से। तो ये कई बार प्रश्न पूछा है। एक यहाँ पे बनी ठनी ना पूछ के आपसे पूछेगा मधु, मधुबनी, तो मधुबनी चित्र शैली कहाँ की फेमस है? तो याद रखना ये बिहार की। कहाँ की फेमस है? तो ये आपसे बनती है। मधुबनी चित्र शैली कहाँ की फेमस है? बिहार की। जबकि बनी ठनी की अगर बात पूछे तो किशनगढ़ की याद रखना है। अजमेर में पड़ती है, राजस्थान। हाँ, किशनगढ़ एक आपके क्या पड़ता है, जगह पड़ता है कि, कि हाँ मार्बल के लिए फैक्ट्री भी जाने जाते हैं किशनगढ़। भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी इनमें से नवीनतम है? अभी पढ़ा था जस्ट। हाँ, तो भारत की सबसे नवीनतम की बजाय आपसे पूछेगा प्राचीनतम, तो प्राचीनतम की बात करें तो अरावली। भारत की सबसे नवीनतम की बजाय आपसे पूछ लेगा भारत की सबसे ऊंची, तो यही है। तो यहां पे राइट उत्तर क्या हो जाएगा? और ये सह्याद्री क्या है सर? ये हमारा पश्चिमी घाट है। क्या है ये? पश्चिमी घाट है, जो गुजरात से लेकर कन्याकुमारी तक है। और इस पश्चिमी घाट का ही अन्य नाम क्या है? सह्याद्री। सर ये अरावली पर्वत श्रृंखला है, इसकी सबसे ऊंची चोटी पूछता है, ऊंची चोटी, तो क्या बताओगे आप? गुरु शिखर, गुरु शिखर। लेकिन कई बार आता है पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो याद रखना अन्नाई, अन्नाई मुड़ी। क्या बोलोगे? अन्नाई मुड़ी, और जो पड़ती है केरल में, जिसकी हाइट है छब्बीस सौ पिचानवे मीटर। लेकिन गुरु शिखर की हाइट है सत्रह सौ बाईस मीटर, जो राजस्थान में पड़ती है। कहां पड़ती है? राजस्थान के माउंट जिसको राजस्थान का क्या बोलते हैं? कश्मीर। और ये माउंट एवरेस्ट कहाँ पड़ता है? सिरोही में। एक प्रश्न और सुना, सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी, सतपुड़ा की ऊंची चोटी, तो याद रखना इसकी है धूपगढ़। क्या नाम भैया? धूपगढ़। और धूपगढ़ कहाँ पड़ती है? मध्य प्रदेश में, जिसकी हाइट है 1350 मीटर। और सतपुड़ा का एक जो पर्यटन स्थल है, पर्यटन स्थल, सतपुड़ा का जो पर्यटन स्थल है जिसे हम क्या बोलते हैं, सतपुड़ा का ए, भूल गयो नाम बेंगो, पर्यटन स्थल का नाम है पंचमढ़ी। सतपुड़ा की रानी, सतपुड़ा पर्वत की रानी किस जगह को बोला है? पंचमढ़ी को। किसको बोला है? तो कई बार प्रश्न आता है सतपुड़ा की रानी किसको बोलते हैं? पंचमढ़ी को। अरब सागर की रानी किसको कहा जाता है? कोचिन को। तो अरब सागर की रानी कोचिन आती है। सतपुड़ा की आपकी रानी पूछे तो आपके वो पंचमढ़ी बताना है। सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी बोले तो धूपगढ़ बताना है, 1350 मीटर इसकी हाइट, और ये मध्य प्रदेश में पड़ती है। वहीं पे हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम है माउंट एवरेस्ट। क्या नाम है? जो कहां पड़ती है आपके? नेपाल में, माउंट एवरेस्ट, जिसको नेपाल में क्या बोलते हैं? सागर माथा। क्या बोलते हैं दोस्तों? सागर माथा। अगले प्रश्न में देखिए भाई, अगले प्रश्न में क्या दिए गए, प्रश्न कहाँ गया? इनमें से कौन केरल को तमिलनाडु से जोड़ने का कार्य करता है? ये तो गलत नहीं करोगे। देखो ये आपका क्या है? पश्चिमी घाट, और ये क्या आपके पूर्वी घाट, और ये आपके केरल है और ये आपके तमिलनाडु है। इन दोनों को जोड़ने का जो रास्ता है ये वाला, इस दर्रे का नाम पूछ रहा है, दर्रा, तो इसको बोलते हैं पाल घाट। तो पश्चिमी से पूर्व को जोड़ने वाला दर्रा बोले, दर्रा बोले तो पालघाट, और पहाड़ी बोले तो, पहाड़ी बोले या पर्वत बोले तो क्या बोलोगे? नीलगिरी। तो आपसे प्रश्न आता है नीलगिरी, तो नीलगिरी पर्वत पे कौन सा दर्रा है और ये पालघाट दर्रा किस राज्य में पड़ता है? तो आपको बोलना है केरल में। कहां पड़ता है? और ये केरल को आपस में किस राज्य से जोड़ने का कार्य करता है? राज्य बोले कि पालघाट दर्रा किस राज्य में, तो आप क्या बोलोगे? केरल में। लेकिन जोड़ने का कार्य किसको कर रहा है? तमिलनाडु। लेकिन नीलगिरी की जो पहाड़ियां किस राज्य में पड़ती है? तो केरल और तमिलनाडु दोनों बताना आपको। तो यहाँ का राइट उत्तर क्या करोगे आप? कई बार प्रश्न आता है कि थालघाट दर्रा किस राज्य में, तो आपको बताना है महाराष्ट्र में। कहाँ है भैया ये? महाराष्ट्र में। वहीं पे सिपकिला दर्रा की अगर बात करें तो ये कहां पड़ता है आपके? हिमाचल प्रदेश में। वहीं पे पालघाट दर्रे की बात करें तो ये किस राज्य में? केरल में। वहीं पे बोरघाट की अगर बात करें तो ये भी कहां पे आपके? महाराष्ट्र में। लेकिन कई बार प्रश्न आता है कि गुरुजी नाथुला दर्रा कहां पे है? नाथुला दर्रा, तो नाथुला दर्रा कहां पड़ता है?
हाँ सिक्किम में। किसमें भैया? सिक्किम में। तो चीजों को थोड़ा थोड़ा करके याद करोगे चीजें याद हो जाएँगी दोस्तों, कोई बड़ी बात नहीं है। जीके को मजबूत बनाना सिंपल सी बात है। एक रूटीन बना लो कि सर मुझे कुछ भी हो जाए कि डेली मुझे तीस परसेंट पढ़ने। कितने परसेंट पढ़ने? अगर आप तीस परसेंट पढ़ रहे हो तो ये मान के चलो आप एक परसेंट के चार परसेंट फालतू पढ़ रहे हो, यानी कि डेली के तीस परसेंट वो चार फालतू पढ़ रहे हो, यानी कि पांच परसेंट और पांच तीन पंद्रह, यानी कि डेढ़ सौ परसेंट आपको डेली याद होंगे। कितने याद होंगे डेली? अगर रुचि से पढ़ रहे हो तो डेली जीके के आपको डेढ़ सौ परसेंट ऑटोमेटिक याद होंगे। अगर आप मन से पढ़ रहे हो, तीस परसेंट पढ़े ना तो तीस परसेंट से जुड़ी तीन या चार बातें आप डेली पढ़ोगे। तो मोटा मोटा ये मान के चलो गुरुजी हमें कुछ भी नहीं पता, हमें तो डेली के तीस परसेंट पढ़ने, और कितने परसेंट याद हो गए आपको? तीस के तीस याद हो गए एक दिन के। एक दिन यानी कि एक महीने में कितने दिन होते हैं? तीस दिन। तो यानी कि मोटे मोटे अगर देखा जाए तो एक महीने में कितने परसेंट हो गए? नौ सौ। और नौ सौ अगर पूरे साल पढ़ने तो कितने हो जाएंगे? बारह नी में आपका कितना होता है? एक सौ बारह नी में एक सौ आठ कितना होता है भैया? एक सौ आठ। तो ये मान के चलो आपको पूरे के पूरे एक साल के अंदर कितने परसेंट याद हो जाएंगे? दस हजार आठ सौ। मोटा मोटा अगर देखा जाए, छुट्टी भी आप बना लोगे तो मोटे मोटे रूप से अगर देखा जाए तो कितने परसेंट याद हो जाएंगे आपको? दस हजार परसेंट एक साल में, दस हजार। आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर लेना जिसमें मोटे मोटे रूप से आपको पांच से छह हजार परसेंट भी आप पढ़ते हो ना, तो आप ये मान के चलो अगर बीस परसेंट भी आप पढ़ रहे हो ना, बीस परसेंट पेपर में आते हैं तो आपका स्कोर पंद्रह और सोलह के बीच में तो कंफर्म रहेगा, क्योंकि जो चार या पांच परसेंट आते हैं वो करंट के परसेंट बनते हैं। जब करंट आपसे याद नहीं हो रही ना तो ये मान के चलो पड़ोसी से भी याद हो सकती है, नहीं भी हो सकती, वो आपके फिफ्टी फिफ्टी चांस बनता है। अगर मेहनत से पढ़ोगे तो आपके बीस के बीस सही हो जाएंगे। तो ये लगन आपको बनानी पड़ेगी भाई साहब। यही आपका फॉर, फॉर्मूला जीके में लगाओ, यही इंग्लिश में लगाओ, यही मैथ में लगाओ, जहां पे आपका जो सब्जेक्ट है जिसके परीक्षा की तैयारी करे हो। तो ये काम क्या है? डेली पढ़ना है, डेली करना है कुछ। ये नहीं है कि गुरुजी आज पढ़ लिया, एक महीना पढ़ा फिर आपने बंद कर दिया। तभी तो हम क्या होते हैं, हम कि, किसी परीक्षा के लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाते, क्योंकि रूटीन क्या होती है, दस दिन चलती है और ग्यारहवें दिन बिगड़ जाती है, संगति ले बैठती है। हम पढ़ते हैं ना तो पड़ोसी कहता है यार किसी पढ़ा है, चैट चला, इंस्टा चला, देख फॉलो भेजो मैंने, तू फॉलो बैक कर, रील चला, या देख के लिखो I love you, I love you too लिख दो थे। अरे ये चीजें आप जब सक्सेस हो जाओ आपके पीछे आएंगी। अब भी समझो, ये कल परसों एक हमारा स्टूडेंट है, पूरी छत पे पूरा माहौल बना रखा था पतंग का, संक्रांत को पड़ोसियों को पूरा खुश इसी ने किया था, एंटरटेनमेंट। ये एक चलो कोई दिक्कत नहीं, एक दिन कर लिया तो ये उसकी रिकवरी आज कर रही है, कल नहीं पढ़ा तो आज ये ज्यादा पढ़ लेगा, यानी कि कल नहीं पढ़े तो आज दूसरे दिन आप ये साठ परसेंट याद कर लेगा। एक रूटीन जरूरी है। तो ये भी नहीं कहता कि आप तीस परसेंट पढ़ो, अरे दस तो पढ़ो कम से कम।
कुछ नहीं करोगे तुम, मुझे दिख रहा है। ये कुछ नहीं था, ये बस एक मजाक था, बस सीरियस नहीं होना कभी, आप सीरियस हो जाओ अभी पढ़ने लग जाओ। अरे कुछ नहीं है, कोई वगैरह कुछ नहीं पढ़ना, आराम से मस्ती मारो, इंस्टा आईडी खोल लो और चला लो, देखी जाएगी, नाश तो ही लिया। देखिए अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय, अभी थोड़ी देर पहले बताया था। हाँ, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में अभी तक दो भारतीयों को मिला है। कितने भारतीयों को मिला है? दो भारतीयों को मिला है, और दोनों के नाम बताता हूं। एक तो मिला था 1968 में, कब मिला था? 1968 में, और एक मिला था 2019 में। और 2019 में जिसको मिला है उसको बोलते हैं अभी, अभिजीत, जीत बनर्जी, अभिजीत बनर्जी। और लेकिन जो ऊपर वाला इसका नाम है अमर्त्य, अमर्त्य सेन। कौन है भैया? अमर्त्य सेन। तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भारत को कितने नोबेल पुरस्कार मिले और दोनों के नाम याद रखने, किस वर्ष मिला है और किस वर्ष मिला है, और कितने भारतीय हैं और किस क्षेत्र में, और अर्थशास्त्र को नोबेल पुरस्कार में जोड़ा कब? अर्थशास्त्र को नोबेल पुरस्कार में दिया, जोड़ा था 1968 में, जोड़ दिया और बोला कि अगले वर्ष हम देंगे, यानी कि नोबेल पुरस्कार अर्थशास्त्र में किस वर्ष बांटा गया, दिया गया और किस वर्ष जोड़ा गया? 1968 में। सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर को आपको पूछे तो किस क्षेत्र में मिला है? साहित्य के क्षेत्र में। और ये किस वर्ष मिला है तो आपको याद रखना 1913 में। वहीं पे अमर्त्य सेन का आपको पता चल गया 1998 में। हम बात किसकी कर रहे हैं? अर्थशास्त्र की। वहीं पे वेंकट रमन की अगर बात करें तो इसका शॉर्ट नेम याद रखना सीवी, अरे क्यों है, सीवी रमन। तो सीवी रमन को मिला था 1930 के अंदर आपके फिजिक्स क्षेत्र में। किसमें भैया? भौतिक क्षेत्र में। तो रख लेगा याद। और शांति के क्षेत्र में सबसे पहले महिला ही कोई मिला था, भारत की महिला, तो वो थी मदर टेरेसा। और मदर टेरेसा की अगर बात की जाए, टेरेसा, तो ये 1979 में, तो भारत की पहली महिला नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली मदर टेरेसा किस वर्ष में? 1979 में। अमर्त्य सेन को मिला था। मनोज पचार हमारे बीच में जुड़े हैं, ले भाई मनोज पचार खैस दे मीटर ने, देखी जागी। अगले प्रश्न को देखिए, भारत प्रथम सिख प्रधानमंत्री का नाम बताना है। ये गलत हो गया ना तो देख ले अर्जुन, कूट कूट के कूट कूट के मोर बना दूंगा तेरा। मैं तेरू पूछूं क्योंकि यहाँ पग देखी होगी सिर पर, और पग कौन मान देख रहा है? पंजाबी। और पंजाबी क्यों है आपका? सिख। तो यहाँ पे राइट उत्तर क्या हो जाएगा? मनमोहन सिंह देश का प्रधानमंत्री बना था 2004 से लेकर आपके 2000, अब आपसे पूछ सकता है, इतनी बात बताना, मनमोहन सिंह से पूर्व प्रधानमंत्री कौन था? पूर्व बिहारी, यानी कि कौन था? अटल। और मनमोहन सिंह के बाद कौन है? मोदी। और आज भी कौन है? यानी कि ये 2014 से पदभार को संभाल रखा और कब तक चल रहा है ये? वर्तमान। क्या तीसरी बार भी बन सकता है क्या? अब देखो, वो तो जनता पे डिपेंड करता है क्या करती है जनता, बनेगा नहीं बनेगा वो बाद की बात है, मई जून में देख लेंगे हम। भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति इनमें से किससे के द्वारा की जाती है? याद रखना, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, इन दोनों के अंदर आपके जितने भी आपके क्या होते हैं न्यायाधीश, चाहे वो मुख्य न्यायाधीश हो चाहे वो कैसे न्यायाधीश हो, अन्य न्यायाधीश, सभी की नियुक्ति कौन करेगा? ओनली फॉर एक ही आदमी करेगा, जिसका नाम क्या है? राष्ट्रपति। और किस हाई कोर्ट में कितने न्यायाधीश होंगे ये काम करने का अधिकार किसको है? संसद को। किसको है? संसद को। तो इस प्रश्न का राइट उत्तर हो जाएगा आपके ऑप्शन संख्या। और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की शपथ की भी अगर बात की जाए तो क्या बताओगे आप? और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की शपथ की बजाय आपसे बोल दे त्याग पत्र, तो भी आप क्या बोलोगे? ये मैंने बात करी है ओनली फॉर आपके मुख्य न्यायाधीश की या सुप्रीम कोर्ट के। हाई कोर्ट के अगर कोई व्यक्ति अपना त्याग पत्र देंगे ना, त्याग पत्र वो किसको देंगे? सॉरी, हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को क्या दिलानी है? शपथ। शपथ याद रखना, शपथ इनको दिलाएगा राज्यपाल। कौन दिलाएगा? लेकिन बाकी जितने काम बच गए, हाई कोर्ट का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र छोड़ेगा या दे के जाएगा, वो देगा राष्ट्रपति को, और इनकी नियुक्ति भी कौन करेगा? लेकिन शपथ अलग हो जाएगा। अगले प्रश्न में देखिए क्या दिए गए, लास्ट प्रश्न वो देखते हैं आज की क्लास का। इनमें से मंदिर को यूरोपियों ने ब्लैक पैगोडा भी कहा है, वह कौन सा मंदिर है जिसे ब्लैक पैगोडा यानी कि समुद्र की ओर आने वाले मंदिर की संज्ञा दी गई है? तो यानी कि यहाँ पे राइट उत्तर हो जाएगा आपके कोणार्क सूर्य मंदिर। कई बार ये प्रश्न आता है कि जो कामाख्या माता मंदिर है तो बताते हैं यहाँ माता की योनि की पूजा की जाती है, और ये माता किस राज्य में फेमस आपके? असम में। और कामाख्या माता मंदिर किस राज्य में भैया आपके? असम के अंदर। तिरुपति की अगर बात की जाए तो ये कहां पे पड़ता है? तिरुपति बालाजी मंदिर आंध्र प्रदेश में। जगन्नाथ मंदिर की अगर बात करें तो ये कहां पड़ता है? उड़ीसा। तो जगन्नाथ में एक जगह पड़ती है जिसका नाम आता है आपके पुरी। क्या नाम आता है? पुरी। तो यानी कि उड़ीसा के अंदर एक जगह है आपके पुरी, तो वहां पे इसकी। और कोणार्क सूर्य मंदिर किस राज्य में पड़ता है आपके? तो इसको क्या बोला जाता है आपके? Black pagoda. और याद रखना कोणार्क सूर्य मंदिर का जो चित्र है ना, ये चित्र कई बार पूछा जाता है, तो याद रखना दस रुपए के नोट पे।
यूरोपियन नाम दिया, यानी कि ब्रिटिशों के नाम द्वारा दिया गया था। एक छोटा सा प्रश्न है मेरा, कौन से रुपए के नोट पे रानी की बावड़ी या रानी की बाव का चित्र आपको देखने को मिलता है? कौन से रुपए के नोट पर आपको रानी की बावड़ी या रानी की बाव आपको देखने को मिलता है? सारे विद्यार्थी कमेंट करेंगे चैट सेक्शन में, सभी का देखूंगा मैं। बताइए, जो भी हमारे चैनल पे पहली बार जुड़ा है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। हाँ, कौन से रुपए के नोट पे रानी की बावड़ी या बाव आपको देखने को मिलता है? तो रानी की बावड़ी का जो चित्र हमें देखने को मिलता है वो सौ रुपए के नोट पे मिलता है, जबकि एलोरा की गुफा की अगर बात की जाए तो ये आपके बीस रुपए के नोट पे मिलता है, जो महाराष्ट्र औरंगाबाद में पड़ती है। वहीं पे आपके जो हम्पी का रथ देखने को मिलता है ये पचास रुपए के नोट में मिलता है। हम्पी का रथ किससे संबंधित है? आपके कर्नाटक से। वहीं पे दो सौ रुपए की अगर बात की जाए तो सांची का स्तूप याद रखना जो अशोक के द्वारा निर्मित किया गया था, जो मध्य प्रदेश में पड़ता है। वहीं पे दिल्ली का लाल किला जो शाहजहां द्वारा बनाया गया था, यह दिल्ली का लाल किला आपके पाँच सौ रुपए के नोट पे देखने को मिलता है। वहीं पे हमने क्या देखा गया था, मंगलयान। तो मंगलयान कितने रुपए के नोट पे देखने को मिला था? दो हजार रुपये। सभी मोटो सॉरी सभी नोटों को जारी करने का जो अधिकार है वो किसको है? आरबीआई बैंक को। और आरबीआई बैंक दो रुपए से लेकर दस हजार रुपए तक के नोट जारी कर सकता है, जबकि एक रुपए के नोट को जारी करता है भारत सरकार का, और भारत सरकार द्वारा एक रुपए के नोट पे साइन करता है वित्त मंत्रालय का सेक्रेटरी। आज की क्लास को यहीं पे विराम देते हैं, मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
तू तो पागल है रे। पागल है तू। छोटी छोटी बात।